ओके, तो महर्षि Patanjali के अनुसार कहते हैं क्रिया योग के अभ्यास के उद्देश्य। सर क्या है, सूत्र याद है, कहां से प्रश्न है? दूसरे अध्याय का दूसरा सूत्र है। जिन विद्यार्थियों ने अभी ये Yoga Sutra नहीं पढ़ा है फिर भी वो क्लास में थोड़ा सा ध्यान दे, है ना, और कोशिश करें जल्दी से पढ़ ले। क्या क्या था दूसरे अध्याय का दूसरा सूत्र सर? पहला था तप, क्रिया योग में क्या क्या होता है? तप होता है, स्वाध्याय होता है मंजुला मैम, और ईश्वर प्रणिधान, तीन चीजें होती है, तप स्वाध्याय ईश्वर प्रणिधान, तीन होते हैं। तीनों में कहा गया, कहते हैं समाधि भावनार्थ है, क्लेश तनुकरणार्थ है। कहते दो और चार, ये दो ही चीजें हैं। क्या एक और दो को काउंट कर लूंगा, कैवल्य होता है क्या सर? ऐसा कहा ही नहीं गया पूरे Yoga Sutra में, कहीं नहीं कहा क्रिया योग के अभ्यास के उद्देश्य, दो ही कहा। तो दो, दो और चार कहां पर सर? ऑप्शन नंबर तीन। बात समझ में आई? क्या एक तीन चार ये हो सकते हैं? नहीं हो सकते सर, है ना। तो थोड़ा ध्यान रखना है, सूत्र की बात चल रही है यहाँ पर एग्जैक्टली। अब जिसको सूत्र याद है सर उसके सारी बातें दिमाग में है, अभी बोल नहीं सकता हूं, है ना। तो दूसरे अध्याय का दूसरे सूत्र है समाधि भावनार्थ क्लेश तनुकरणार्थ है। तो कल को ये बताओ, अब मुझे ये बताओ विवेक ख्याति जो होती है, विवेक ख्याति कौन सी अवस्था है? सत्व और पुरुष, इन दोनों के बीच में कैसा संबंध होता है? सत्व और पुरुष की भेद प्रतीति, भेद हो जाना, भेद हो जाना, अलग अलग प्रतीत हो जाना, वही विवेक ख्याति है, अलग अलग होना, भेद। और अभेद प्रतीति क्या होगी? सत्व और पुरुष की अभेद, मतलब सत्व और पुरुष की संकीर्ण अवस्था, कि मुझे पता नहीं लग रहा कि सत्व क्या है और पुरुष क्या है, ऐसा संकीर्ण अवस्था, वो भोग है, ठीक है, ओके। और सत्व और पुरुष की शुद्धि हो जाना, सत्व की अलग शुद्धि हो गई, सत्व अपने आप में चला गया, पुरुष अपने आप में चला गया, बिल्कुल दूर दूर हो गए, शुद्धि साम्य, शुद्धि हो गई, तो वो क्या है चंपू प्रिया मैम? वो कैवल्य है। ऐसी शब्द यूज किए गए थे ना, तो ठीक है। तो कैवल्य पता लगा, विवेक ख्याति पता लगा मैं, तो ऑप्शन नंबर दो और चार मींस अपना ऑप्शन नंबर तीन जो है राइट हो जाएगा। और ये प्रश्न सर दूसरे पाद में से आया है, दूसरे पाद का नाम क्या है? मानसिक ललिता मैम, महर्षि Patanjali ने चार पाद बताए, पहले पाद का नाम समाधि पाद, कितने हैं सर सूत्र? पहला पाद है तो एक आगे लगा देता हूं, दूसरा साधन पाद है, एक आगे लगाए तो एक के आगे पांच लगा देता हूं, पहले पाद में एक ही बार पांच आए तो दूसरे में दो बार पांच आएंगे, ठीक है, तीसरे में भी दो बार पांच, लास्ट सेकंड है ना इसलिए। तीसरा विभूति पाद, और चौथे का नाम क्या है सर? चौथा अध्याय का नाम है कैवल्य पाद। और चौथे से पहले कितने पाद हो रहे हैं? तीन पाद हो रहे हैं, तो तीन पहले लगा दो, चौंतीस। सूत्र संख्या हमेशा याद रह जाएगी। आदरणीय भावेश कुमार सर बहुत ही बढ़िया, रंजना शर्मा जी इतना अद्भुत आपको कहते हो, मुझे पता नहीं चीजों का, आपको तो बहुत अच्छे से याद है Ranjana ji. Okay next, next प्रश्न सर, तो कहते सूची वन और सूची टू को एक साथ सम्मिलित करना कहते, बताओ सर ये प्रश्न क्या है, कहां से क्या प्रश्न आ रहा है? ममता राणा मैम बहुत ही बढ़िया।
ओके, तो क्लेश सर, पंच क्लेशों का वर्णन किस अध्याय में? सबसे पहले तो आप लोग उत्तर दीजिए, मैं चर्चा करता हूं। कहते पंच क्लेश जो है किस अध्याय में सर? दूसरे अध्याय में। सर सूत्र याद है क्या? अविद्या अस्मिता राग द्वेष अभिनिवेशा पंच क्लेशा, कहां पर बात आती है सर? दूसरे का तीसरा ही सूत्र सर ये है, क्योंकि दूसरे सूत्र में क्लेश को तनु करने की बात आई तो तीसरे में क्लेशों का नाम दे दिया। चित्तवृत्ति, पांच वृत्तियां सर, क्लिष्टा क्लिष्टा वृत्तय पंचतय क्लिष्टा अक्लिष्टा, ऐसा सूत्र आता है। और पांचों वृत्तियों का नाम सर एक ही बार में दिया गया है, प्रमाण विप्रय विकल्प निद्रा स्मृतय। सर पांच सूत्रों में तो नहीं है, छठा है, पहले का छठा, पहले अध्याय का नाम समाधिपाद। सहभु है सर, अंतरायों का याद है कि अंतराय सर ए लिखा जाता है ऐसे, अंतराय ऐसे, तो इसके पीछे जीरो लगा दो। पहले अध्याय का तीसवां सर अंतराय है, है ना, अंतराय कितनी बताई गई है? नौ बताई गई है। चित्त विक्षेपास्ते अंतराय, व्याधि सत्यान संशय प्रमाद आलस्य अविरति भ्रांति दर्शन अलब्ध भूमिकत्व अनवस्थितत्व चित्त विक्षेपास्ते अंतराय, तीसवां है। तीसरे के जस्ट बाद में आ जाता है सहभु है, दुख दौर्मनस्य अंग मेजितो श्वास प्रश्वासा विक्षेप सहभु है। सूत्र देखो, बहुत से विद्यार्थी यहाँ पर परेशान रहते हैं कि सूत्र सर याद कैसे होंगे अपने को, है ना ऋचा मैम, कैसे संख्या याद है दूसरों को। तो ये देखो बार बार रिपीटेशन से हुआ है, किसी बच्चे ने आप में से पहले से याद नहीं कर रखा था, एक दो ही बच्चे होंगे जिनको याद था, है ना, सभी ने क्लास में रहते हुए धीरे धीरे याद किया है। और Yoga sutra जिस बच्चे का इंटरेस्ट है कि मुझे JRF करना ही करना है, तो Yoga sutra सर कंठस्थ होना चाहिए आपको, है ना। इसके बगैर JRF आपका किंचित मुश्किल मालूम पड़ेगा या किस्मत के भरोसे होंगे आप, है ना। तो JRF करना है तो प्लीज आप Yoga sutra जरूर रट लीजिएगा। तो क्लेश कितने थे? अविद्या अस्मिता राग द्वेष अभिनिवेश अस्मिता डी, तो एक का क्या होना चाहिए सर? डी ही होगा, पहले का डी होगा सर, एक का डी होगा, माने मेरा क्या क्या उत्तर नहीं हो सकता सर, मुझे प्रश्न के बारे में ज्यादा पता नहीं है रंजना शर्मा मैम, एग्जाम में मैं बैठा हूं उस टाइम मुझे क्या यूज करना है, एक का पक्का डी हूं मैं, कंफर्म हूं, तो सर मेरा एक तो ये उत्तर नहीं हो सकता क्योंकि इसमें पहले का सी दिखा रखा है, ये नहीं होगा। एक मेरा चार उत्तर नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट मैं बात करूं सर, अगला, अगली बार यह है, कहते चित्तवृत्ति, चित्तवृत्ति कितनी होती है? प्रमाण विपर्य विकल्प निद्रा स्मृति विकल्प सर अपनी आगे दूसरे का सी आ गया, तो दूसरे का सी सर दोनों में ही है। फिर आता है सहभु है, विक्षेप सहभु, दुख दौर्मनस्य अंग में तो श्वास प्रश्वासा विक्षेप सहभु, तीन और दो सर, तीन का जो है बी होना चाहिए, तीन का बी सर ऑप्शन नंबर तीन में, तो अपना राइट उत्तर है बी हो जाएगा। नवीन त्रिपाठी सर आशा करता हूं आप जो है केवल और केवल जिज्ञासाओं के अलावा कुछ पढ़ना भी पसंद करते हैं और याद रखना भी पसंद करते हैं, है ना, आता ही होगा ये प्रश्न। तो सर अंतराएं कितनी है? अंतराएं कहते हैं नौ है, नौ में सर अनवस्थित तत्व चित्त विक्षेपास्ते अंतराय, चौथे का ए उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन अपना राइट आंसर होगा। नवीन त्रिपाठी सर ठीक है, आगे चलो नेक्स्ट प्रश्न करिए सर, इस प्रश्न को जल्दी से। ये प्रश्न कहां से होगा? सूत्र संख्या डिसाइड करिए इसकी।
अमरीश गिरी साहब सूत्र संख्या बताइए इस प्रश्न की जल्दी से, कहां से प्रश्न है ये, सूत्र संख्या जल्दी बताओ। डॉक्टर अर्पिता गुप्ता जी बहुत ही बढ़िया सर, पहले अध्याय से प्रश्न है, पहले का सर अंतरायों से है, अंतराय ऐसे लिखते हैं तीन से ऐसे, और इसके पीछे जीरो, एक का तीसवां है सर सूत्र, वहां से है। अमरीश गिरी साहब उनतीसवां है क्या, मुझे शायद शक हो गया मुझे अपने आप पर ना, तीसवां है मुझे ऐसा लग रहा है। ओके आदरणीय मंजुला मैम आपको सूत्र संख्या याद है, वाह बहुत बढ़िया मंजुला जी, ठीक है। तो देखो सर सत्यान कहते क्या करें अब, कहते सभी का पता नहीं, पर अनवस्थित स्थित न होना इतना पता है इसका। तो प्राप्त स्थिति में चित्त को लगाए रखने में असमर्थता, तो चार का सी होगा, कंफर्म है सर हम, और हमें पता नहीं क्या होगा, तो चार का सी सर एक ही मात्र जगह पर और कहीं है ही नहीं, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू में। फिर भी हम बाकी बात कर लेते हैं। कहते सत्यान, सत्यान क्या होता है, कहते सत्यान वो स्टेट है जिसमें एक तरह से चित्त काम करना नहीं चाहता, कुछ भी करना ही नहीं चाहता, अकर्मण्यता, चित्त की अकर्मण्यता, अकर्मण्यता मतलब मेरी इच्छा नहीं है मैं करूं ये योग करूं इस तरीके योग से। और अविरति क्या था, अविरति कहते वैराग्य न होना, किससे वैराग्य न होना, कहते आपके संसार से वैराग्य न होना। उसका अर्थ होता है संसार से वैराग्य न होने का मतलब क्या है इस लाइन में, विषयों में तृप्ति बनना, संसार से, संसार में से वैराग्य न होना, वैराग्य न होना। तो दो का सर डी बनता है, तो सर बिल्कुल ठीक है, दो का डी, ओके। और सर क्या बनता है, कहते आपके अनुसार इसमें देखा जाए तो अलब्ध भूमि का तो मतलब लब्ध न मिलना किसी चीज का, तो समाधि भूमि को प्राप्त करने में असमर्थता, समाधि मिल ही नहीं रही, कहते हैं हमें ढूंढ रहे हैं हम समाधि इधर उधर फिर के मिल ही नहीं रही, मानसिक रीता में गलतियां करते रहो आप, है ना, ऐसे ही आगे बढ़ते रहो। तीन का ए जो है अपना राइट आंसर हो जाएगा, और चार का फिर सर अपना सी होगा ही होगा, है ना, इस तरीके से उत्तर आ जाएगा अपना। क्लियर है, ये तरीका यूज करना है सभी को और ऐसे ही निकालना है एग्जाम में, ध्यान रखिएगा, बहुत सारे प्रश्न होंगे। अब जनवरी दो हजार सत्रह में पेपर थ्री, हाँ अध्यात्म प्रसाद बताओ किसका परिणाम है सर, अध्यात्म प्रसाद, सूत्र संख्या बता सकते हो तो बता दो, इवन कि यही बता दो मोटे तौर पर कि इससे इसके बीच में है। मंजुला मैम इतना दिमाग में होना चाहिए कि हाँ लगभग ये सूत्र जो है इतने में से तो नहीं है और इतने के आसपास है, इतना भी आइडिया रहा ना आपको तो भी एग्जाम में आपका आराम से उत्तर बन जाएगा। सर मुझे इतना पता है ये चालीस के बाद का सूत्र है पहले अध्याय में और पचपन से पहले का है, है ना, इतना है, इतना लमसम है, इतना याद है। तो एग्जैक्टली एग्जैक्टली कैसे पता करो सर, ये जो अड़तालीसवां है मेरे याद है ऋतंभरा प्रज्ञा का है, तो इसका मतलब ऋतंभरा प्रज्ञा से पहले था अध्यात्म प्रसाद, जस्ट पहले सैंतालीसवां सर, है ना, सैंतालीसवां, ऐसा कुछ ऐसे निकलता होता है सूत्र, है ना, पूरा एग्जैक्ट याद हो तो बेस्ट है, नहीं तो सर लमसम आइडिया लगाओ, है ना, कि ये नहीं हो सकता वो नहीं हो सकता, अपने आप निकल के आ जाएगा। दो चार बार अगर रटा होगा तो योग सूत्र, ये तभी पॉसिबल है जब आपने योग सूत्र रटा हुआ है। पहले का सैंतालीसवां सर कैसी सीक्वेंस थी नहीं पता, तो आओ सर पता करें कैसे। कहते सर समापत्तियां हैं, समापत्ति, समाधि संप्रज्ञात होती है। संप्रज्ञात की कहते चार अवस्थाएं कौन कौन सी? वितर्कानुगत, वितर्कानुगत, विचारानुगत, वितर्क विचार और आनंदानुगत और अस्मितानुगत, ये चार समापत्तियां हैं। चारों में कहते जो वितर्क है उसके दो पार्ट हैं, ये दोनों समापत्ति मानी गई है। संप्रज्ञात समाधि की पहली जो अवस्था है उनको हम समापत्ति कहते हैं। वितर्क को क्या कहा? सवितर्क कहा, और वितर्क का दूसरा पार्ट निर्वितर्क कहा, निर्वितर्क है ना, ये दो पार्ट के। ऐसे विचार के सविचार और निर्विचार। कहते सवितर्क जो है वो क्या थी? सवितर्क की खासियत क्या थी सर? कहते तत्र शब्द अर्थ ज्ञान विकल्प, शब्द रहेगा, अर्थ भी रहेगा और ज्ञान भी रहेगा, कहते तीनों रहेंगे तो वो सवितर्क है। और कहते एक आगे कहते निर्वितर्क में कहते शब्द अर्थ, शब्द अर्थ और ज्ञान में से कहते अर्थ मात्र निर्भाषा स्मृति शुद्ध होगी, कहते स्मृति पूर्ण शुद्ध हो जाएगी, परिशुद्ध, परिशुद्ध वर्ड लगा था, और अर्थ मात्र का आभास रहेगा और अर्थ मात्र का अभ्यास, अर्थ मात्र निर्भासम निर्वित, निर्वितर्क समापत्ति होगी ये, ठीक है। स्वरूप शून्य होगा, स्वरूप शून्य होगा। विचार और निर्विचार सूक्ष्म कहते हैं, इनके लिए कहा गया था एतीव सविचार निर्विचार सूक्ष्म विषय व्याख्याता, कहते ये सूक्ष्म विषयों का व्याख्यान करवाने वाली है ये सूक्ष्म विचार जो है उसी अर्थ में। अब कहा गया विचार के लिए कहते ये जो विचार समाधि है ना, निर्विचार, निर्विचार जो है, निर्विचार समापत्ति, निर्विचार जो समापत्ति है इसमें निर्विचार वैशारद्ये अध्यात्म प्रसाद है। निर्विचार समापत्ति से अध्यात्म प्रसाद मिलता है। तो अध्यात्म प्रसाद किससे मिलता है? निर्विचार से। निर्विचार आई तो उससे क्या आ गया? अध्यात्म प्रसाद आ गया। और अध्यात्म प्रसाद जैसे ही हुआ तो प्रज्ञा कैसी हो जाएगी? ऋतंबरा प्रज्ञा, है ना, ऋतंबरा प्रज्ञा हो जाएगी। तो अब सर उत्तर देखो, कहते अध्यात्म प्रसाद किसका परिणाम हुआ? निर्विचार समापत्ति का। ऑप्शन नंबर टू। पॉइंट समझ में आ गया पहले अध्याय का सैंतालीसवां। नवीन त्रिपाठी सर बात बन रही है क्या? सत्रह का एक क्या लिखा है? ओके, ऋतंबरा प्रज्ञा, विशाखा वर्मा मैम, ऐसी कहा जाता है, ठीक है। अब बात कर ले सर बाकियों पर। विवेक ख्याति हमें पता लग गया, विवेक ख्याति कहते हैं हान का उपाय जो है, विवेक ख्याति विप्लव हानोपाय, हानोपाय के रूप में जानी जाती है। असंप्रज्ञात समाधि को सर हम क्या किस अवस्था में होती है? चित्त की निरुद्ध अवस्था में होती है। निरुद्ध पांच अवस्थाएं, पांच भूमियां है चित्त की, उनमें से निरुद्ध भूमि जो होती है असंप्रज्ञात वाली और निर्बीज की। धर्मिक समाधि सर कहते इसका वर्णन कहाँ किया गया धर्मिक समाधि का, किस अध्याय में? वैसे सारी समाधियां सर कहते पहले ही अध्याय में आ जाती है। धर्मिक एकमात्र ऐसी समाधि है जिसका चौथे अध्याय में है, इसलिए इसका जो शुरुआत होती है कहा गया है कहते हैं प्रसंख्याने अपि कुशीदस्य, कहते विवेक ख्याति पूरी प्राप्त होगी और उसके कहते अनुराग नहीं है, कहते अब पूर्ण रूप से उससे अनुरक्ति छूट गई, कहते वो वाली कहते, और उस समय विवेक सर्वथा विवेक ख्याति और कहते पूर्ण रूप से अब विवेक ख्याति हो गई है, सबसे हाईएस्ट लेवल है कहते हैं संप्रज्ञात का, वही धर्मिक समाधि है, ठीक है सर। और धर्मिक समाधि से हुआ क्या? कहते धर्मिक समाधि से क्लेश और कर्मों की निवृत्ति होगी, क्लेश कर्म निवृत्ति, ऐसा बताया गया था। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हुआ अपना? Option number two. Next sir, डॉक्टर रमन डूडी मैम बहुत ही बढ़िया, ओके प्राची भट्ट जी बहुत ही बढ़िया। तो नेक्स्ट प्रश्न करो सर। आदरणीय रमन Ranjana ji, Manjula ma'am, doctor Richa Arya ji, Parveen Kumar sir, Sunil Kumar sir, Arpita Gupta ji, Renu Chaurasia ma'am, doctor Amit Arya ji. तो सर कहते हैं महर्षि Patanjali के अनुसार प्रमाण बता दो, कहते प्रमाण कितने हैं? कहते प्रमाण महर्षि Patanjali तीन मानते हैं, ये हमें अच्छे से याद है। और प्रमाण है क्या? चित्त की वृत्ति है सर, चित्त की वृत्ति है। कौन सी वृत्ति है? प्रथम वृत्ति है। प्रमाण विपर्यय विकल्प निद्रा स्मृति है। महर्षि Patanjali के दृष्टिकोण में प्रथम वृत्ति है, वैसे किसी भी टाइम वृत्ति हो सकती है, कोई सीक्वेंस नहीं है इनकी गिनती में ना, पांचों ही वृत्ति है, कहीं आगे पीछे हो सकती है। प्रमाण सर, प्रमाण क्लिष्ट होती है या अक्लिष्ट होती है? जल्दी से उत्तर दीजिए रंजना शर्मा मैम। प्रमाण क्लिष्ट होती है या अक्लिष्ट? कौन सी कहेंगे प्रमाण को? दोनों होती है सर, क्लिष्ट भी और अक्लिष्ट भी, क्योंकि पांचों ही दोनों बता दी, पांचों ही दोनों होती है, क्लिष्ट भी अक्लिष्ट भी, दोनों ही, ठीक है, एक नहीं कह सकते आप, वृत्ति होती है। प्रमाण कहते हैं प्रत्यक्ष, अनुमान और आगम प्रमाणानी, ऐसा कहा गया था आगमा, ठीक है। अब देखो यहां पर एग्जामिनर ने आपसे सिंपल उत्तर दे सकता था, वो जानबूझ के लंबे लंबे उत्तर कर दिए ताकि आपको पता चले। प्रत्यक्ष कहां है? अनुमान और आगम। श्लोक पढ़ो, प्रत्यक्ष कहां होगा? बी, अनुमान ए और डी, बी ए डी जहां पर है वही सर। सीक्वेंस भी पूछ ली इनडायरेक्टली। देखो ऑप्शन में नवीन त्रिपाठी सर एग्जामिनर जो पूछता है ना आपसे बहुत सारी बातें एक ही प्रश्न में पूछने की कोशिश करता है, इसलिए ऐसा बनाया। अब आप सोचते A B D A B D तो नहीं मिल रहा तो गड़बड़ हो जाती, तो टाइम कंज्यूम ना हो इसलिए सूत्र याद है तो बी ए डी सीक्वेंस भी पूछ ली और कहते सी सही नहीं है, ऐसी ही बात कर दी, तो ऑप्शन नंबर टू जो है वो राइट हो जाएगा। तो सी क्या है सर? विकल्प एक वृत्ति है, प्रमाण का हिस्सा नहीं है, विकल्प एक वृत्ति है अलग से, ठीक है। नेक्स्ट सर, नेक्स्ट प्रश्न, Patanjali Yoga Sutra के अनुसार सिद्धियां किसके माध्यम से प्राप्त की जा सकती हैं? किसके माध्यम से प्राप्त होती है सर? कौन सा सूत्र है? फोर्थ अध्याय का सूत्र संख्या सर, सूत्र संख्या जल्दी से, श्रुति मलिक मैम, श्रद्धा मलिक जी, प्रश्न संख्या, प्रश्न संख्या, सूत्र संख्या पहली। तो कहते पांच चीजें हैं, जन्म, औषध, मंत्र, तपह, समाधि। जा कहते ये समाधि भी सिद्धि का हिस्सा है, कहते इन पांच चीजों से समाधि मिल सकती है। तो शक्तिपात कहते कुछ नहीं बताया, किसने नहीं बताया? Patanjali जी ने। कहीं और लिखा हो तो वो अलग बात है नवीन त्रिपाठी सर, इस ये हमारी बहस का विषय नहीं है, ठीक है, कहीं और लिखा तो वो एक अपने आप में अलग बात है। महर्षि Patanjali ने पांच शब्द यूज किए, जन्म, औषध, मंत्र, तपस, समाधि या सिद्धिया। औषधि एक, तीन और चार सर, एक, तीन और चार, ऑप्शन नंबर टू अपना राइट हो जाएगा। हिमाली साहू मैम क्लियर है? ये बातें अगर आपको पहले से पता है तो it means आप सही कर रहे हैं ना। नेक्स्ट सर बताइए, ध्यान दीजिए प्रश्न पर। कविता मिश्रा मैम, हिमाली साहू मैम, आप दोनों ही इसका उत्तर दे सकते हैं सही, और कोई उत्तर नहीं दे पाएगा इसका सही, है ना, आप दोनों ही दे सकते हैं, हिमाली साहू मैम और कविता मिश्रा मैम, केवल आप दोनों, जल्दी दीजिएगा उत्तर इसका सही। डॉक्टर सुशीला बिश्नोई मैम उत्तर दीजिएगा।
आदरणीय मीना कुमारी मैम, हाँ जी, ओके। तो आसन के अभ्यास का मूल उद्देश्य द्वंद्वों पर काबू पाना होता है, कैसे होता है सर बताओ? कहते महर्षि Patanjali दूसरे अध्याय में कहते हैं स्थिर सुखम आसनम, ठीक है, स्थिर सुख आस, स्थिर सुखम आसनम और प्रयत्न, क्या कहते हैं, प्रयत्न शैथिल्य अनंत समापत्तिभ्याम, ये बात भी करते हैं महर्षि Patanjali. और उसके जस्ट बाद में 48 नंबर सूत्र में कहते हैं ततो द्वंद्वान अभिघात है, 48 नंबर सूत्र में महर्षि Patanjali कहते हैं द्वंद्वों पर काबू पाना, ठीक है सर, मूल उद्देश्य हो गया, महर्षि Patanjali ने यही कहा है, ए बिल्कुल सही है, ए जहां गलत बताया वो उत्तर नहीं होगा मेरा, ऑप्शन नंबर 4 मेरा उत्तर नहीं हो सकता, ठीक है। आगे मोनिका सांगवान मैम, डॉक्टर मोनिका सांगवान जी बहुत ही उत्तम पढ़ने में, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। कहते आसनों का अभ्यास केवल बीमारी की रोकथाम और स्वस्थ फिट रहने के लिए किए जाते हैं। देखो मूल उद्देश्य अगर द्वंद्वों पर काबू पाना है तो केवल बीमारी के लिए नहीं हो सकता, ये केवल शब्द ने दिक्कत कर दी, बीमारी के लिए होता तो ठीक मानते अंकित काकने सर हम, बबीता त्यागी मैम। यहां पर क्या है, कहते केवल बीमारी की रोकथाम के लिए, तो केवल बीमारी की रोकथाम के लिए नहीं होता, द्वंद्वों के लिए भी होता है। इसका मतलब क्या है सर, ऑप्शन जो है सी हमारा राइट है, दोनों सही नहीं है। हाँ बीमारी की रोकथाम के लिए होता है, स्वस्थ फिट रहने के लिए होता है आसनों का अभ्यास, बट केवल शब्द आया तो इसने गड़बड़ कर दी, इसने प्रश्न की दिशा और दशा बदल दी। यहां पर ध्यान रखिए ज्योति बलारा मैम, ऐसे छोटे छोटे पॉइंट्स दिए जाते हैं एग्जाम में, है ना, इनका आपको ध्यान रखना है। पूनम सिंह मैम आप अच्छे से अटेंटिव हो जाइए, है ना, ओके ठीक है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर 3 जो है वो हमारा राइट माना जाएगा, ठीक है, ओके। आगे चले नेक्स्ट प्रश्न पर। हाँ जी प्रवीण सर करिएगा। प्रवीण जी जब आप सूत्र लिखते हो ना जल्दी जल्दी क्लास में, तो बहुत सारे विद्यार्थियों को मेरे पास कॉल आती है बाद में, कहते हैं प्रवीण जी इतने योग सूत्र में इतने आगे तेज कैसे हैं, है ना, मुझसे पूछते हैं, आप बता दिया करो इनको आप तेज कैसे हो, है ना, आप बहुत जल्दी सूत्र लिख देते हो सच में, बहुत खूब, ओके। तो प्रश्न, योग का मूल उद्देश्य आत्मानुभूति और परम मोक्ष है, बिल्कुल है सर, कैवल्य माने परम मोक्ष, कैवल्य आ जाए शब्द आपको, कैवल्य कहा जाए, अपवर्ग कहा जाए, मोक्ष कहा जाए, मुक्ति कहा जाए, निर्वाण कहा जाए, ये शब्द एक ही चीज को रिप्रेजेंट करते हैं सर, एक ही चीज को। इसके अलावा अगर कोई शब्द छूटा है तो वो आप देख लीजिएगा, लगभग एक ही चीज को रिप्रेजेंट करते हैं सभी, ओके। तो योग का मूल उद्देश्य आत्मानुभूति और परम मोक्ष है, बिल्कुल सर। योग का उद्देश्य समाधि या यम नियमों का पालन करना नहीं है, परम मोक्ष यहां तक लेके जाना है, बिल्कुल आत्मा का साक्षात्कार करना, ए बिल्कुल राइट है। और कहते हैं योग के आठों अंग का निरंतर अभ्यास हमारे शरीर और मन पर नियंत्रण में सहायता नहीं करता। अच्छा ऐसा कैसे हो सकता है, आसन तो करते हैं सर, तो मतलब फिर से मेरा रीजन जो है वो गलत है, नहीं करता, क्यों करता है, बिल्कुल करता है, तो मेरा आर गलत है यहाँ पर, तो ए सही है और आर गलत है, ऑप्शन नंबर तीन राइट हो जाएगा। डॉक्टर सुशीला बिश्नोई मैम बहुत ही उत्तम, पढ़नी आ गई लाइनें, ए एंड आर यही है, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो ही उत्तर सही हो सकता है, नहीं तो नहीं होगा कभी भी। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट सर करिएगा। अमरीश गिरी साहब, ए एंड आर वाले क्वेश्चन तभी तक टिपिकल होते हैं जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। जिस दिन आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है उसी दिन ठीक हो जाता है। और ध्यान रखिएगा सभी बच्चे एक भी क्लास आप लोग मिस नहीं करेंगे, एक सिंगल क्लास भी। आपको लगता है कि यार ये तो मुझे आता है, पता नहीं उस क्लास में मैं क्या ऐसा बताऊं या क्या कोई बच्चा ऐसी बात बता दे जो आपके एग्जाम में काम आ जाए ना। सभी क्लासेस सीरियसली लेंगे, एक एक अटेम्प्ट करेंगे, और थोड़ा सा भी है ना ऐसा ना हो कि ये तो मुझे पता है, आपको पता है बिल्कुल, इसमें कोई डाउट नहीं है ना, सभी जानते हैं, बट क्लास मिस नहीं करनी है, बहुत सारी काम की बातें होंगी यहाँ पर ना। तो प्राणायाम के अभ्यास के द्वारा मन धारणा की क्षमता प्राप्त करता है, बिल्कुल। पहले तो प्राणायाम के बारे में देख लेते हैं। तस्मिन सति श्वास प्रश्वासा योर गति विच्छेद प्राणायाम, कौन सा सूत्र है? उनचासवां। पचासवां कौन सा है? तीन प्राणायामों के बारे में बता देंगे, कितने बाह्य, आभ्यंतर और स्तंभ वृत्ति, तीन है। और जो तीनों ही श्रुति मलिक में, तीनों की खासियत है कि वो देश, काल, संख्या, इन तीनों के दृष्टिकोण से दीर्घ भी हैं और सूक्ष्म भी है, ये तीन ही। चौथा कहते और है, वो उसका नाम है बाह्याभ्यंतर विषयाक्षेपी, चौथा विषयाक्षेपी है कहते, पर ये कहते दीर्घ सूक्ष्म आदि के अंतर्गत नहीं आता, चौथा है ये। और कहते प्राणायाम जब करते हैं तो प्राणायाम से क्या होता है, इससे तथा क्षीयन्ते प्रकाशावरणम, प्रकाश का आवरण क्षीण होता है, प्रकाश आवरण क्षीण होता है कहते, ठीक है। एक और धारणा सूचा योग्यता मन से धारणा करने की योग्यता आती है, आती है क्या सर? यही बात ए में लिख रखी है, तो ए मेरा बिल्कुल राइट है सर। प्राणायाम के अभ्यास के द्वारा मन धारणा के क्षमता प्राप्त कर सकता है, बिल्कुल वही तो बात कह रखी है। ओके, प्राणायाम श्वसन के स्वैच्छिक नियमन और नियंत्रण की एक तकनीक है जो धारणा के अभ्यास के लिए मन को समर्थ बनाता है। क्योंकि लगा के देखो वही बात करें कि हाँ मन को हम कंट्रोल, श्वास को कंट्रोल करते हैं एक तरह से स्वेच्छा से, और फिर धीरे धीरे मन जो होता है धारणा माने एक तरह से कॉन्सेंट्रेट होना शुरू हो जाता है किसी एक विषय पर। धारणा का मतलब यही तो है कि किसी भी देश बंद, किसी भी देश विशेष में चित्त को बांध दो थोड़े टाइम के लिए, देश बंद चित्त से धारणा, वही तो धारणा कहते हैं। हाँ बिल्कुल सर, प्राणायाम करने से आता है ऐसा, ठीक है। तो ए एंड आर दोनों ही सही लाइनें हैं और दोनों सर एक दूसरे की पूरक माने व्याख्या बिल्कुल सही है, रीजन सही दिया गया है। और अब ये बता दो जाते जाते अर्पिता गुप्ता मैम, प्रकाश का आवरण क्षीण होता है प्राणायाम से, ठीक है, और किससे क्षीण होता है कंचन तिवारी मैम, और किससे क्षीण होता है बताओ? महाविदेहा वृत्ति, महाविदेहा बहिर्अकल्पिता, अकल्पित वृत्ति को महाविदेहा कहा गया है, तथा प्रकाशावरण क्षय ये बताया गया है। और इसकी बात कहां की गई है रेखा सैनी मैम, किस अध्याय में की गई है? तीसरे अध्याय के 43 नंबर सूत्र में सर इसकी बात है की गई है। बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया प्रवीण सर, बहुत ही बढ़िया। ओके नेक्स्ट प्रश्न करें सर, आगे करो सर इसको अरेंज जल्दी से। प्रश्न बताओ सर किस अध्याय से है, Yoga sutra का कौन सा अध्याय मैं कहूं जिससे ये प्रश्न हो सकता है?
बहुत ही उत्तम। आदरणीय भावेश कुमार सर, बहुत ही बढ़िया। रंजना सी मंजुला, जो विद्यार्थी आज पहली बार क्लास में आए हैं तो हो सकता है उनको इन क्वेश्चनों के बारे में ज्यादा ना पता हो, योग सूत्र देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा ना, आपको देखनी पड़ेंगे और आगे की क्लासेस आप हमारे साथ कर सकते हैं कंटिन्यूसली। जिन्होंने रिकॉर्डिंग नहीं देखी है वो प्लीज रिकॉर्डिंग जरूर कवर कर लें जल्दी से जल्दी। तो वैराग्य सर, असल में वैराग्य क्या होता है? कहते वैराग्य दो प्रकार का है। कौन कौन सा सर? कहते एक तो कहते अपर वैराग्य जो पहले हो जाएगा, एक पर वैराग्य जो बाद में होगा। क्योंकि हम पहले किस चीज को प्राप्त करना चाहते हैं? हम मोक्ष को प्राप्त करना चाहते हैं, सुखी होना चाहते हैं, इसीलिए ये इस इच्छा से हम आगे बढ़ते हैं, है ना। तो कहते आपको वहां जाना है, कहते ये भी एक तरह की इच्छा है, इसको भी छोड़ना पड़ेगा, वो स्टेट पर वैराग्य की है, है ना। और अपर वैराग्य में कहते क्या है, सबसे पहले कहते व्यतिरेक, यतमान, यतमान, व्यतिरेक, व्यतिर एक, एक लगा पीछे, एक लगते ही यहां पर क्या करूं, एक केंद्रीय कर दूं, एक केंद्रीय, है ना। और फिर वशीकार संज्ञा वैराग्य, वशीकार संज्ञा वाला वैराग्य, कहते चार वैराग्य हो जाते हैं, कहते एक इसमें। तो यतमान को क्या कहा यहां पर, दो कहा गया, व्यतिरेक को क्या बोला गया, एक बोला गया, एक इंद्रिय को चार बोला गया। ऑप्शन देखो, ऑप्शन नंबर लिख रहा हूं मैं, वशीकार को तीन बोला गया, तो दो एक चार तीन ये हुआ, तो दो एक चार तीन कहां पर है, ऑप्शन नंबर तीन हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब बताओ सर, वशीकार संज्ञा वैराग्य में क्या खासियत थी? कहते वशीकार संज्ञा वाला वैराग्य वो वैराग्य है जिसमें दृष्टा अनुसर्विक, इन दो विषयों का, देखे हुए और सुने हुए, इन विषयों का कहते छुटकारा हो जाए, इनमें वैराग्य हो जाए। दृष्टा अनुसर्विक विषय वितृष्णस्य, इन विषयों में वितृष्णा का भाव होना ही वशीकार संज्ञा वाला वैराग्य है। तो पर वैराग्य क्या है? कहते पर वैराग्य वो वैराग्य है तत्परम, प्रथम का सिक्सटीन, तत्परम पुरुष ख्यातिर, कहते जब पुरुष ख्याति हो जाएगी, पुरुष ख्यातिर गुण वैतृष्णम, और गुणों में, प्रकृति के गुणों में पूरी तरह से तृष्णा का अभाव, सर्वथा अभाव हो जाएगा, कहते वही पुरुष की ख्याति करवाने वाला, गुणों की तृष्णा खत्म करने वाला कौन सा है, पर वैराग्य कहलाता है। और गुणों की तृष्णा का अभाव यह है कि रजोगुण पूर्णतः समाप्त है। और रजोगुण जब समाप्त होता है ना कविता मिश्रा मैम, तब कमाल की बात यह होती है कि रजोगुण आपको सकाम कर्म करवाता है, इच्छाएं जागृत करता है। तब रजोगुण कहते समाप्त हो गए तो कोई इच्छा नहीं रहेगी आपकी। ये भी नहीं चाहोगे कि मैं अपने रूप में चला जाऊं या मैं अपने रूप से बाहर आ जाऊं, मैं संसार पर कब्जा कर लूं या मैं संसार का दास बन जाऊं, कोई भावना नहीं, क्योंकि गुण ही नहीं है सर। गुणों से तृष्णा होगी पूरी तरह से, अभाव हो गया है ना, पूरा अभाव। तो कहते हैं ये किसका है, परवैराग्य का। ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर हुआ ऑप्शन नंबर तीन। आगे चले, बहुत ही बढ़िया अमरीश गिरी साहब, एक एक चीज आपने याद कर रखी है, बहुत ही बढ़िया। अमरीश जी को कहा था परसों कि योग सूत्र पूरा याद कर ले, और बहुत ही बढ़िया इन्होंने दो ही दिन में पूरा योग सूत्र याद कर लिया। ऐसे ही जिन विद्यार्थियों ने योग सूत्र याद नहीं किया वो जल्दी से योग सूत्र याद कर लें, बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए एग्जाम के लिए और कक्षा में एंट्री के लिए भी बहुत जरूरी है सर योग सूत्र, है ना।
ओके, तो ये प्रश्न बताइए किस तरह से है, और एक एक प्रश्न है ना, एक एक प्रश्न आप लोग इतना मत सोचिए। जब पीवाईक्यूज करते हैं ना, बहुत से बच्चे क्या करते हैं कि सर क्वेश्चन है ठीक है उत्तर आता है आगे चलो सर, नहीं, क्वेश्चन है उसका उत्तर आता है, उसके आसपास में भविष्य में क्या एग्जामिनर बना सकता है, उसी क्वेश्चन से नया क्वेश्चन क्या निकाल सकता है, वो दिमाग में हो। तो ये क्वेश्चन अब नया क्वेश्चन ये बन सकता है कि बताओ इसकी सूत्र संख्या क्या है, वन बाय थर्टी थ्री है सर, ठीक है। और ये क्या है सर, इनके नाम क्या कहते हैं, किसका है, इनको भावना चतुष्टय कहते हैं, भावना चतुष्टय। क्या इनको कुछ और भी कहते हैं क्या सर? बिल्कुल कहते हैं, इनको चित्त प्रसादन के उपाय भी मानते हैं, चित्त प्रसादन के उपाय भी मानते हैं, प्रसादन के उपाय भी बताते हैं। ये दोनों में से कोई दे सकता है, कहते हैं बताओ कितने चित्त प्रसादन के उपाय, मुख्य रूप से एक सूत्र में चार है, है ना, भावना चित्त प्रसादनम ऐसा कहते हैं। भावना चतुष्टय में कौन कौन आता है, कौन कौन नहीं आता, करुणा मुदिता सुख पुण्य ये आता है। भावना चतुष्टय में ये चारों इधर वाले आते हैं, इन चारों के साथ में ऐसा करना चाहिए, ये ध्यान रखें, ठीक है। ओके सर, तो ये किस अध्याय में वर्णन किया गया है, कहते हैं समाधि पाद। कौन सा अध्याय है समाधि पाद सर? पहला अध्याय। कितने सूत्र हैं? इक्यावन सर। पहले में पांच आगे लगता है, एक रहेगा, पहले का मतलब एक, ठीक है। अब सर कहते हैं अरेंज कर दो, मैत्री किसके प्रति करनी है, मैत्री करुणा, मैत्री जो है सुखियों के प्रति करे सर, तीन का ए होगा और कुछ हो ही नहीं सकता, तो तीन का A sir only option number तीन में है, ठीक है, उत्तर क्लियर। मैत्री करुणा सर दुखियों से होती है, एक का सर डी होगा, है ना, एक का बिल्कुल डी है, मैत्री करुणा। मुदिता सर प्रसन्नता का भाव किससे होता है, जो पुण्य कार्य करते हैं कहते हैं उनसे प्रसन्नता का भाव, मुदिता। दो का सर सी होगा, बिल्कुल ठीक है। और उपेक्षा सर अपुण्य, जो पापी है मतलब उनसे उपेक्षा करो, उनको नेग्लेक्ट कर दो, यही प्रश्न था, ठीक है सर। इसी के साथ हम आगे चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। नेक्स्ट सर, तो एक एक चीज को आपको देखना है सभी विद्यार्थियों को, एक एक चीज, रेनू डबराल मैम, एक एक चीज का आपको पता होना चाहिए। ऑप्शन नंबर क्या था इसका, तीन उत्तर, है ना, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न सर, प्रश्न बताओ कहाँ का है, एक एक अप्रोच देखो, एक एक चीज को आपको गहराई से देखना, एक एक चीज को ऐसे नहीं छोड़ना। सर प्रश्न करें अगर बात है तो चौथे अध्याय का, चौथे अध्याय में सूत्र, चौथे से पहले कितने अध्याय हैं, तीन, तो चौंतीसवां सर, चौंतीस पूरे सूत्र हैं चौथे अध्याय में, ठीक है। और चौथे अध्याय का नाम सर कैवल्यपाद है, क्योंकि लास्ट में कैवल्य ही तो मिलना था अपने, इसलिए कैवल्यपाद है। चौंतीस सूत्र है, चौंतीस सूत्रों में सर कर्म का वर्णन कहाँ किया गया सर, पहले दस सूत्रों के आसपास ही किया गया है, ये हम श्योर हैं, पहले दस सूत्रों के आसपास ही किया गया है। तो पर ये बताओ एक्चुअल संख्या क्या है, मतलब एक से दस में पहला नहीं होता, क्योंकि पहले में क्या है सर, जन्म औषध मंत्र तप की बात की गई है। अब सर बात करते हैं, कहते हैं ये कर्म कहाँ है, बताओ योगियों के कुल कितने कर्म माने महर्षि Patanjali ने, Patanjali जी ने कुल कितने कर्म माने हैं सर, चार, चार हैं। और सामान्य मनुष्यों के कितने कर्म हैं, सामान्य मनुष्य करते हैं, सामान्य लोग करते हैं, कितने कर्म करते हैं, तीन, कितने हो गए, चार और तीन सात, सातवां सूत्र है सर, चौथे अध्याय का सातवां सूत्र है कर्मों वाला, ठीक है, ओके। और योगी, योगियों के कितने कर्म होते हैं, योगियों का कर्म केवल एक होता है, कौन सा कर्म, एक, कौन से वाला, अशुक्ल और अकृष्ण, ये जो होता है एकमात्र सर योगियों का होता है और कोई नहीं होता। डॉक्टर अमरीश गिरी साहब, अशुक्ल और अकृष्ण, अशुक्ल का नाम क्या होता है कि अशुक्ल माने जो पुण्य नहीं है, अकृष्ण जो पाप नहीं है, माने पुण्य और पाप से रहित है, एक ये कर्म होता है। इनको हिंदी में बताना था बस आपको, यही प्रश्न पूछा गया फिलहाल तो आपसे। इन फ्यूचर पूछा जा सकता है कि सूत्र संख्या बता दो, कहां वर्णन आया कर्मों का, और बता दो कर्म कितने माने महर्षि Patanjali ने, चार कर्म माने हैं जिसमें से तीन सामान्यों के हैं, एक चौथा जो है वो निष्काम एक तरह से, वो किससे, योगियों का है। ऐसी कृष्ण मतलब काले कर्म होते हैं वो सर पापी होते हैं, है ना, तो तीन का डी होगा सर, तीन का डी और चार का सी हो जहां पर सर, यही उत्तर है अपना, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू जो है वो राइट है। बात क्लियर? रेखा सैनी मैम एक उत्तर कैसे दिया आपने, मैं तो गलत नहीं हूं इसमें, क्या क्या उत्तर दे गए आप लोग। शुक्ल का अगर देखें, शुक्ल क्रम, शुक्ल की बात करें तो सर शुक्ल पुण्य होता है, एक का बी होगा, बिल्कुल एक का बी एक ही जगह पर है और कहीं है नहीं। शुक्ल और कृष्ण की बात करें तो पुण्य और पाप दोनों कहलाते हैं, शुक्ल और कृष्ण का मतलब पुण्य और पाप दोनों, तो दो का सर ए होगा, बिल्कुल दो का ए है, और तीन का डी हो गया और चार का सी हो गया। अब हम कर रहे हैं नवंबर 2017 के अंदर जो पेपर आया था, है ना, पेपर टू नवंबर में, उसके कर रहे हैं अभी, ठीक है। हाँ जी मानसिक लीता मैम करिए। नेक्स्ट प्रश्न यही आ गया, योगी का क्रम। देखो एक बार प्रश्न आता है कि बता दो कौन से, इस बार प्रश्न आया Patanjali के अनुसार योगियों का क्रम कौन सा होता है, तो योगियों का क्रम अशुक्ल और अकृष्ण, ये क्रम किसका होता है, योगियों का। सर सूत्र संख्या वही चार क्रम टोटल होते हैं, तीन क्रम सामान्यों के होते हैं, तो टोटल सर सातवां सूत्र है सर चौथे अध्याय का। याद रखने के लिए है बस, और कुछ नहीं है, सीधा याद हो जाए तो अच्छी बात है ना, छोटी छोटी चीजों को सिंपल याद रखिए आप। नेक्स्ट प्रश्न सर बताओ सर प्रश्न, समाधि सिद्धि की विधि कहते कैसे होगी समाधि सिद्धि। कॉमन सेंस का प्रश्न फिर से ज्योति बलारा मैम, समाधि सिद्धि कहते प्रत्याहार, पहले प्रत्याहार बता दो कौन सा सूत्र है सर, दूसरे अध्याय का सबसे अंतिम श्लोक सर सूत्र जो है प्रत्याहार का है, दूसरे अध्याय में अंतिम सूत्र पचपनवा है, पचपनवा है ना, यही सर किसका है, प्रत्याहार है। परंतु प्रत्याहार से सर इंद्रियों का कंट्रोल होता है, समाधि की सिद्धि नहीं बताई गई, इंद्रि, इंद्रियों का चौवन और पचपनवा सूत्र है, चौवनवा प्रत्याहार को डिफाइन करता है और पचपन में प्रत्याहार का फल है, तथा प्रमा वश्यते इंद्रियाणाम, ऐसे। ओके, तो प्रत्याहार तो नहीं हो सकता, ये तो मैं कंफर्म हूं सर, प्रत्याहार से सिद्धि नहीं होता क्योंकि इससे तो इंद्रियां कंट्रोल होती है, समाधि नहीं होती। तो डी जहां पर भी है वो मेरा उत्तर नहीं होगा कभी भी, डी जहां पर है वो मेरा उत्तर नहीं हो सकता कभी भी। तो मैं इसके लिए क्या करता हूं, इसके लिए जो डी उत्तर है उसको मैं कैंसिल करता हूं, ये डी ये उत्तर नहीं होगा, ठीक है, डी सर यहां पर ये उत्तर नहीं होगा, ओके। और मैं बात करता हूं समाधि सिद्धिर ईश्वर प्रणिधानात, ये बात की गई है कहीं पर, दूसरे अध्याय में ये आती है, नियमों के अंदर, नियमों को जब डिफाइन करते हैं कहते हैं समाधि सिद्धिर ईश्वर प्रणिधानात, ऐसी बात आती है। कहां पर आती है सूत्र संख्या, दूसरे अध्याय का सर 45 नंबर सूत्र, 45 नंबर जो सूत्र है वो इसी को डिफाइन करता है। नियम है एक ईश्वर प्रणिधानात, सोच संतोष तप स्वाध्याय ईश्वर प्रणिधानात, ये सर पांच नियम है, इनमें से समाधि की सिद्धि बी ये होगा ही होगा। तो बी जहां पर है वो उत्तर होगा ही होगा सर। डी यहां था ये नहीं होगा, तो बी कहां पर है? बी सर ऑप्शन नंबर टू में है, है ना, बी। और सी सर अभ्यास वैराग्याभ्याम। अभ्यास वैराग्य सर किस लिए होता है? अभ्यास वैराग्य चित्तवृत्तियों को नियंत्रण करने के लिए होता है, और चित्तवृत्तियों को नियंत्रण करना क्या होता है? योग कहलाता है। योग चित्तवृत्ति निरोध है। और योग को व्यास जी क्या कहते हैं? योग है समाधि, ऐसा कहते हैं। तो सर एक तरह से अभ्यास वैराग्य समाधि को लगाते हैं, है ना। प्राणायाम का फल भी नहीं बताया गया था, तो ऑप्शन नंबर सी और ऑप्शन नंबर बी ये दोनों अपने राइट है, माने ऑप्शन नंबर टू जो है नीचे दिया गया है। प्राणायाम का फल क्या था? प्राणायाम के दो ही फल थे। क्या क्या फल थे? प्रकाश का आवरण क्षीण होना, प्रकाश आवरण क्षीयते, और धारणा सूचय मनसा, है ना, धारणा सूचय योग्यता मनसा, तो धारणा की योग्यता ने दो ही लाभ थे सर, बाकी इनडायरेक्टली अपने सी और बी समाधि के आए हैं। तो उत्तर निकालना आ गया Poonam Singh ma'am, option number two जो है वो अपना राइट होगा इस प्रश्न का। आगे करें, इसी के साथ साथ मुझे ये बता दीजिए अभ्यास वैराग्य का जो सूत्र आता है महर्षि Patanjali का, वो सूत्र संख्या क्या है वो बताइए जल्दी से। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर टू राइट, है ना। सूत्र संख्या प्रथम अध्याय का बारहवां सूत्र सर, है ना, यही है ना, अभ्यास वैराग्याभ्याम द्वा, ये बारहवां सूत्र है, वृत्तियों का निरोध करते हैं तो बारहवां, ठीक है। अभ्यास वैराग्याभ्याम तन्निरोध है, ऐसा है सर। करो सर इस प्रश्न को। क्रिया योग से क्लेश की निवृत्ति होती है जिससे समाधि की प्राप्ति होती है। सर बात पूरी सही है, बिल्कुल ठीक है। क्लेशों की निवृत्ति होती है माने क्लेश तनु होते हैं एक तरह से, तनु करना चाहिए था बट निवृत्ति दे दिया, अर्थ वही निकल रहा है अपना, अर्थ वही निकल रहा है मितार्य सर। क्लेश तनु होते हैं एक तरह से जिससे समाधि मिलती है, मतलब क्लेश तनुकरणार्थ है ना, समाधि भावनार्थ है, ठीक है सर, ए बिल्कुल राइट है अपना। तप स्वाध्याय ईश्वर प्रणिधान, तप स्वाध्याय प्रणिधान समाधि प्राप्ति हेतु क्रिया योग के शक्तिशाली साधन है, बिल्कुल समाधि भावनार्थ है, क्लेश कनु तनुकरणार्थ, बिल्कुल ए एंड राइट दोनों ही है, और दोनों में सर समाधि लगाने की बात हो रही है और दोनों में क्रिया योग की बात हो रही है और पॉजिटिव वे में बात हो रही है, तो दोनों व्याख्या बिल्कुल सही होगी सर, कोई दो राय नहीं है इसमें। ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या है, बिल्कुल ऑप्शन नंबर एक जो है अपना राइट हो जाएगा यहाँ पर, जो है ना। नेक्स्ट प्रश्न सर करिए सर, अंतराय योग साधना में बाधक है, सूत्र संख्या बता दो सर, सूत्र संख्या क्या है? पहला सर तीस की बात रही, अंतराय तीस में होती है, तीन ऐसे लिखते हैं अंतराय, तो यहाँ पर तीन के पीछे जीरो अंतराय। दूसरा सर विक्षेप सहभुव है, सहभुव प्रथम अध्याय का इकतीस। सर उत्तर क्या थे इसका? Prachi Bhatt ma'am, Richa Arya ma'am, doctor Amit Arya sir बहुत ही बढ़िया, राकेश कुमार सर बहुत ही उत्तम, बहुत ही उत्तम। अब देखो ध्यान से, मैंने अभी पिछले श्लोक में अपना दोनों सही क्यों हुए, क्योंकि ए एंड आर सही क्यों हुए, ध्यान दो रेनू डबराल मैम, कान खोलो आंखें खोलो। पिछले सवाल में ए एंड आर दोनों ठीक क्यों किए, क्योंकि क्रिया योग दोनों में है, दोनों में क्रिया योग है, ठीक है। नंबर एक, क्रिया योग दोनों में है, दोनों में है। समाधि दोनों में प्राप्त हो रही है, समाधि दोनों में प्राप्त होने की बात की गई है, ठीक है, यही बातें हो रही है, दोनों पॉजिटिव बातें हो रही है दोनों में, ठीक है, इसलिए दोनों बातें सही तो थी और साथ में व्याख्या ठीक होगी। व्याख्या ठीक होने के लिए नियम चाहिए। अब इस प्रश्न में देखो दोनों बातें हैं तो सही सर, लग तो सही रही है मुझे। पहले अध्याय का तीसवां सूत्र है अंतरायों के लिए, और ये जो है दुख दौर्मनस्य अंग में तो श्वास और प्रश्वास, ये कौन सा है? पहले अध्याय का इकतीसवां सूत्र है। अब मुझे बताओ कि अंतरायों, नीचे वाली बात अंतराय की हो रही है क्या? अंतराय वैसे कितनी है मुख्य रूप से? पहली नौ ही है, बाकी वाली तो सहभुआ है, ध्यान रखें बाकी वाली सहभुआ है, उनको अंतराय हम बोलते हैं बोलचाल की भाषा, महर्षि Patanjali ने ऐसा वर्ड यूज नहीं किया। तो कहते हैं अंतराय योग साधना में बाधक है, बिल्कुल ए सही है। दुख दुर्मश अंग में श्वास और प्रश्वास चित्त को भटकाते हैं, बिल्कुल ठीक है। परंतु कहते हैं ये दूसरी व्याख्या ठीक नहीं है, अंतरायों की व्याख्या नहीं है नीचे वाली। किसकी व्याख्या है? नीचे वाली जो बात है वो सहभुओं की व्याख्या है, सहभुआ को व्याख्या किया है, या व्याख्या सहभुआ को बताया है, सहभुआ को, अंतरायों को नहीं बताया। अगर यहां पर कहते हैं ना व्याधि सत्याना आदि चित्त को भटकाते हैं या चित्त को खराब करते हैं, तो मेरा आर ठीक होता, व्याख्या भी ठीक होती। अभी ए एंड आर ठीक तो है बट व्याख्या सही नहीं होगी। क्या प्रिय बच्चों ये बात समझ में आई या नहीं? हाँ जी प्लीज, ठीक है। तो एक क्यों नहीं होगा यहाँ पर उत्तर, ये ध्यान रख लेंगे क्योंकि दोनों में अलग अलग बातें की गई, पहले में अंतराय, नीचे वाले में सहभुआ को एक्सप्लेन किया, तो इसलिए व्याख्या सही होने की बात नहीं करेंगे। दोनों जगह पर सेम बात और सेम सेंस में हो तभी व्याख्या सही होती है नवीन त्रिपाठी सर, नहीं तो नहीं होगी, है ना डॉक्टर नवीन जी। नेक्स्ट प्रश्न आगे, संप्रज्ञात समाधि के निम्नलिखित प्रकारों को उचित क्रम में बताओ। प्रकार बताने से पहले सर पहले मुझे सूत्र संख्या बताओ इसकी, क्योंकि अगली बार आपसे एग्जामिनर सूत्र संख्या पूछेगा, बताओ कौन सी है। सर महर्षि Patanjali का सूत्र है, बिल्कुल पहले अध्याय में है, जिसका नाम समाधि पाद है उसी में है। सूत्र संख्या सर पर वैराग्य के जस्ट बाद में संप्रज्ञात, संप्रज्ञात से स त, स से सत्रह, स और त लास्ट में सत्रह, ठीक है, संप्रज्ञात सत्रहवां सूत्र होगा कहते, पहले अध्याय का सत्रहवां सूत्र होगा। डॉक्टर अमरीश गिरी सर, है ना, कमाल हो गया ना, ठीक है, मान गए अमरीश गिरी जी, पहले अध्याय का सत्रहवां सूत्र होगा संप्रज्ञात समाधि, स और त, ठीक है, ऐसे याद कर लेंगे। सर बता दो सूत्र संख्या हो गई। अब इनको सीक्वेंस में रखें तो सीक्वेंस क्या हुई, पहली कौन सी है वितर्क, दूसरी विचार, वितर्क विचार, तीसरी आनंद और अस्मितानुगत। अस्मितानुगत संप्रज्ञात है, है ना, यही है, ठीक है। अब ये ध्यान रखने, बहुत से बच्चों को सूत्र याद होता है, अंजलि शर्मा मैम एग्जाम में जाकर के क्या गड़बड़ हो जाती है, पजल हो जाता है दिमाग, सूत्र इतना रट के याद किया होता है फिर भी पजल हो जाता है दिमाग, याद नहीं आता एक्चुअल में। तो आनंद हमेशा हम कहते हैं लास्ट में मिलता है, बट इस केस में इंद्रियों से जोड़ा गया आनंद को, मतलब इंद्रियों को समाधि हो रही है, इंद्रिय मन आदि पर संयम करने से, तो आनंद पहले आता है, अस्मिता बाद में आएगा, है ना, तो आनंद पहले ही आ जाएगा। तो वितर्क कौन सी है सर? सी। विचार को क्या कहा गया है? ए कहा गया है। आनंद को क्या कहा गया है? डी कहा गया है। और अस्मिता को क्या कहा गया है? बी। तो सी ए डी बी, ये जहां पर भी है वो राइट आंसर आपका हो जाएगा सर।
सी ए डी बी, यही उत्तर होगा। ओके, समापत्ति किसको कहा गया? पहली दो को, वितर्क और विचार को समापत्ति कहा गया है। सवितर्क समापत्ति कौन सी है? जहां पर शब्द, अर्थ और ज्ञान तीनों का मिश्रण रहे। सवितर्क, निर्वितर्क कौन सी है? जहां पर स्मृति शुद्ध हो जाए, स्मृति शुद्ध हो, स्मृति परिशुद्ध हो, स्वरूप शून्य हो जाए और अर्थ मात्र का आभास हो, निर्भासम इति निर्वितर्क का समापत्ति, यही बताया गया था। ठीक है सर, ऑप्शन नंबर चार जो है इसका राइट हो जाएगा। आगे चले, हाँ, और समापत्ति की परिभाषा क्या थी? क्षीण वृत्तिर, समापत्ति की परिभाषा तीन चीजें होती है, कहते हैं वृत्तियां क्षीण हो जाती है और क्या हो जाता है? अभिजात से मणिर ग्रहित्री ग्रहण ग्राह्येषु ततस्तत जनता समापत्ति, तब होता है कहते हैं। अब बताओ सर इस प्रश्न का उत्तर, ये प्रश्न बताओ कहां का, किस अध्याय का है? डॉक्टर गौरी फुलारी मैम है क्या? गौरी फुलारी मैम सबसे बेस्ट प्रश्न था उनका किसी टाइम पर, ये गौरी फुलारी जी का, समीरा रेड्डी जी का। ओके, तो सर ये प्रश्न जो है किस अध्याय का है? चैप्टर बताओ सर, चैप्टर। शालिनी मैम तीसरे का नहीं है, ये फोर्थ अध्याय का है। और फोर्थ अध्याय में सर क्यों बात होती है? वासनाओं के संबंध में ये प्रश्न आता है, वासनाओं के संबंध में वासनाएं हैं कहते, और वो वासनाएं कहते हमेशा अनादि सी रहती होती है, कभी कहते खत्म ही नहीं होती, जब तक आप है ना तब तक कहते वो वासना भी रहेगी। तासाम अनादित्वम च आशीषो नित्यत्वात्, कहते वो नित्य रहती होती है। अब कहते फिर उनको नाश कैसे करें हम? कहते उनको नाश करने के लिए कहते चार चीजें हैं, एक हेतु, हेतु, फल, आश्रय और आलंबन। कहते ये चार चीजें हैं, इन चारों को नष्ट कर दो, संग्रहित एता एशाम अभावे, कहते इन चारों का अभाव कर दो जैसे तैसे करके, कहते उसका अभाव हो जाएगा, है ना। यही बात की गई थी चौथे अध्याय में, ठीक है। और सूत्र संख्या क्या थी सर? सूत्र संख्या ग्यारहवां, ग्यारहवां सूत्र था ये, हेतु फल आश्रय आलंबन, है ना, इन तीनों का अभाव करना। हेतु कहते क्लेश सारे हेतु ही होते हैं, क्लेश और कर्म कहते वही तो काम करवाते हैं आपसे। आपके अंदर क्लेश है, राग प्रेम उमड़ रहा है आपके अंदर, तो प्रेम ही करोगे ना। ईर्ष्या उमड़ रही है आपके अंदर, क्लेश उमड़ रहा है, तो ईर्ष्या ही करोगे किसी से, तो कहते क्लेश आपका हेतु होते हैं, वासना का हेतु, मतलब कि आप क्या करने जा रहे हो, क्यों मेरी किसी को मारने की इच्छा क्यों है? क्योंकि मेरे अंदर द्वेष बहुत ज्यादा भरा हुआ है, है ना। मेरे अंदर प्रेम मैं कर रहा हूं सभी से, क्यों कर रहा हूं? कहते मेरे अंदर प्रेम भरा हुआ है, वो हेतु है। ए का टू होगा सर, पक्का कंफर्म ए का टू ही होगा और कुछ हो ही नहीं सकता, ठीक है। ए का टू होगा सर, इसी से मेरा पूरा उत्तर एग्जाम में निकल गया। एग्जाम में जब मैं बैठा हूं, मानसिक लीता मैम आपके साथ ऐसा बहुत होता है, बहुत सी चीजें भूल जाते हो आप, तो ए का कंफर्म है सर टू ही होगा और हो ही नहीं सकता, ठीक है। हेतु आगे कहते हैं वासना का फल, फल क्या मिलता है? कहते जो जो आप काम करोगे ना, जैसे जैसे किसी से द्वेष रखा, किसी से मान लो आपकी पढ़ने की इच्छा है, तो पढ़ने की इच्छा है तो सर अच्छी जॉब मिलेगी, यही है ना। आज अगर आपकी पढ़ने की बहुत इच्छा है, आज अगर किसी की इच्छा है सुबह सुबह चार बजे उठ करके योगाभ्यास करके अनुलोम विलोम आधा आधा घंटा एक एक घंटा कोई करेगा, तो सर स्किन डिजीज किसी को होगी नहीं, किसी कोई इकट्ठी कोई चीज होगी नहीं शरीर में ना, क्लोटिंग होगी नहीं कभी भी, सरिता कुमारी जी। तो सर ये इच्छा हुई तो आपको अच्छा स्वास्थ्य मिलेगा। तो जन्म आयु और भोग, आयुर्भोगा, ऐसी बात की जाती है वहां पर महर्षि Patanjali के द्वारा, ठीक है। वासना का फल। आश्रय कहते कैसे है, ये रहती कहां पर, कहते इनका आश्रय स्थल, आश्रय स्थल वही होता है कहां पर रहती है। जैसे हमारा आश्रय पृथ्वी है सभी जीव जंतुओं का, तो ये चित्त में रहती है कहते वासनाएं। और कहते विषय आलंबन, कहते किसका आलंबन होता है, कैसे प्रकट होती है, कहते इनको जैसे ही वासना कहते तभी प्रकट होती है। हम साधु सन्यासी बने हुए हैं बिल्कुल, है ना, योगी बने हुए हैं, परंतु जैसे ही सर हमारे सामने विषय प्रकट हुआ, विषय माने खाने पीने की चीजें वस्तु प्रकट हुई, वैसे ही हम सर वासनाएं प्रकट हो जाएंगी, कहते हाँ इसको खाने की इच्छा है मेरी, है ना, ठीक है। तो डी का सर थ्री होगा, सी का फोर होगा बिल्कुल, और बी का वन हुआ और ए का टू। बात समझ में आ गई मानसिक लता मैम? ऑप्शन नंबर एक होगा, तीन नहीं, ठीक है। बहुत ही बढ़िया मानसिक लता मैम, आपने बहुत ही अच्छे से बताया। So thank you to all, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी कक्षा में आए, बहुत ही अच्छा लगा, थैंक यू सो मच। अगर कोई विद्यार्थी ज्वाइन करना चाहता है, यदि आप भी हमें नेक्स्ट एग्जाम के लिए तैयारी करना चाहते हैं और हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, तो हमारा फीस स्ट्रक्चर है बारह हजार रुपए फॉर एक साल, ओनली वन ईयर के लिए है। ये केवल और केवल पेपर टू योगा होगा, इसमें ओनली पेपर टू योगा। इसमें आपको पांच चीजें प्रोवाइड करवाएंगे हम, पूरा का पूरा जो सिलेबस है वो एक ही बार में आपको मिल जाएगा, जिसमें स्पेशल Recordings हम बोलते हैं यूनिट वन से लेकर के यूनिट टेन, सारे के सारे यूनिट्स आपको एक ही बार में मिल जाते हैं। इसी के साथ में हम डेली लाइव क्लास कंडक्ट करते हैं। अगर आप बिजी हैं, आपका शेड्यूल बिजी है, लाइव क्लास में नहीं आ सकते हैं, तो लाइव क्लास की आपको Recordings हम प्रोवाइड करवा देते हैं, उसको फिर एप्लीकेशन पर आप जब चाहें, जब आपके पास सूटेबल टाइम है तब देख सकते हैं। इसके साथ में हम पर डे जो है Quizzes करते हैं, डेली जो टॉपिक होता है यूनिट वाइज टॉपिक वाइज हम Quizzes करवाते हैं बच्चों को, ताकि आप अपने आप कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, कितना पढ़ पा रहे हैं, उसका आपकी स्कोरिंग बनती रहती है डेली एप्लीकेशन पर। और साथ में जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है PYQs, previous year question paper with depth analysis, सारे के सारे आज तक जितने भी योग के पेपर हुए वो सारे के सारे आपको हमारी एप्लीकेशन पर अवेलेबल हो जाते हैं। बारह हजार रुपए पेपर टू योगा के लिए एक साल के लिए, ये फीस स्ट्रक्चर है। यदि आप पेपर वन भी करना चाहते हैं तो ये सेम फीचर्स के साथ में हम पेपर वन भी करवाते हैं। पेपर वन जो कि जनरल एप्टीट्यूड होता है वो भी हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ओनली पेपर टू पर फोकस करते हैं कि हम तो ये कर लेंगे हो जाएगा, पेपर वन को छेड़ते ही नहीं है। तो पेपर वन को भी कसर करना जरूरी होता है। तो पेपर वन को भी जो करना चाहते हैं तो हम पेपर वन में भी अपनी सेवाएं दे रहे हैं, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी फीस है एक साल के लिए पांच हजार रुपए। पेपर वन की फीस जो है पांच हजार रुपए है फॉर वन ईयर। ये सेम सारी चीजें उसमें भी मिलती है आपको। तो यदि आप करना चाहते हैं तो आप जल्दी कीजिए, क्योंकि नेक्स्ट एग्जाम जल्दी होने वाला है। और कोई विद्यार्थी ये सोचता है कि नहीं सर मैं अगली बार तैयारी करूंगा, उससे अगली बार तैयारी करूंगा, तो देखो दोस्तों ऐसा अगली बार, इस बार मेरी समस्याएं ज्यादा है, अगली बार शायद समस्या नहीं होगी तो मैं अच्छी तैयारी करूंगा। आपकी समस्याएं अगर आप जिंदा हैं तो कभी खत्म नहीं होने वाली, ये बात आप गांठ बांध लीजिए।
अगर इस बार समस्या, इस बार तैयारी नहीं कर पा रही तो अगली बार भी गारंटी है कोई नई समस्या आ जाएगी, तैयारी नहीं कर पाओगे। तो समस्याएं सबके जीवन में होती हैं, बट उनको हमें किसी ना किसी तरीके से टैकल करना होता है, डील करना होता है, वो हमारी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। उसके साथ साथ हमें आगे बढ़ना होता है। तो आगे अगर बढ़ना है, अगर आपने सोचा है कि मुझे JRF करना है तो जल्दी कीजिए। और हमारी एप्लीकेशन आप Accurate yoga Google Play Store से इसी नाम से है, Accurate Yoga के नाम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको कोई इंक्वायरी करनी तो आप दिए गए फोन नंबर पर हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और यदि आपको यूट्यूब पर पढ़ना पसंद तो आप यूट्यूब पर हमें ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर ज्वाइन बटन दिया गया है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और अथवा आप जो है यूट्यूब पर जो वीडियोज है उनको देखते रहिए, अगर वो वीडियोज पसंद आती हैं, आपका मन है कि मुझे कंप्लीट कोर्स ज्वाइन करना है तो आप वहां से कंप्लीट कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you to all, धन्यवाद आप सभी का। और बेल आइकन जरूर दबा दें, सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपको जो भी हम वीडियो डालते हैं वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए, अपडेट्स आपको मिलते रहे हमेशा ही, किसी भी अपडेट से मिस नहीं हो। So thank you to all, धन्यवाद आप सबका।